आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है अब तक हम सम्चत्रभुज के क्षित्रफल के बारे में जान चुके हैं आज हम सम्चत्रभुज के क्षित्रफल पर आधारित एक उदाहरन देखेंगे सम्चत्रभुज A, B, C, D का परिमाप 40 cm है यदि एक विकर्ण की लंबाई 12 cm है तो क्या आप चत्रभुज A, B, C, D का शत्रफल बता सकते हैं? इस प्रश्न में के अवल एक ही विकर्ण A, C की लंबाई दी गई है अब सवाल ये है कि दूसरे विकर्ण B, D की लंबाई कैसे पता करें? इस स्थिती में सम्चत्रभुज के विकर्णों की विशेषताय की सहायता ले सकते हैं सम्चत्रभुज में विकर्ण A, C और B, D एक दूसरे को लंब सम्द्विभाजित करते हैं A, C, B, D पर लंब है तथा A, O बराबर C, O और B, O बराबर D, O है अब क्या आप A, O की लंबाई पता कर सकते हैं? शाबबाश! A, O विकर्ण A, C का आधा यानी 12 सेंटी मीटर का आधा 6 सेंटी मीटर होगी अब क्या आप सम्चत्रभुज के परिमाप का उप्योग करते हुए भुजा का मान बता सकते हैं? चुकि सम्चत्रभुज की सभी भुजाएं बराबर माप की होती हैं सम्चत्रभुज की भुजा का माप सम्चत्रभुज के परिमाप के एक बटा 4 के बराबर होगा जोकी 10 सेंटी मीटर है क्षित्रफल ग्यात करने के लिए विकर्ण B, D का मान चाहिए परन्तु ये कैसे होगा? B, D, B, O का दो गुना है अतह यदि हम किसी प्रकार B, O का मान पता कर लें तो B, D का मान ग्याद कर सकते हैं अब क्या आप बता सकते हैं कि B, O का मान कैसे पता करें? जैसा कि हम देख सकते हैं कि त्रिभुज A, O, B में A, O और A, B की लंबाई पता है तथा कोण A, O, B का मान नब्बे अन्श है अतह त्रिभुज A, O, B में पाइथा गोरस प्रमेय उप्योग कर सकते हैं जिसमें A, O और A, B का मान प्रतिस्थापित करते हुए समीकरण हल करें तो B, O का मान आठ सेंटीमीटर मिलता है B, D, B, O का दो गुना है O, B का मान आठ सेंटीमीटर रखने पर विकर्ण B, D की लंबाई 16 सेंटीमीटर मिलती है चलिए, अब सम्चत्रभुज का क्षेत्रफल ग्यान करें जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि सम्चत्रभुज का क्षेत्रफल विकर्णों की लंबाई के गुणन फल का आधा होता है A, C और B, D का मान रखते हुए सम्चत्रभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो गुणा 12 सेंटीमीटर गुणा 16 सेंटीमीटर है अतह सम्चत्रभुज का क्षेत्रफल 96 वर्ग सेंटीमीटर है आज इस वीडियो में हमने सम्चत्रभुज के क्षेत्रफल पर आधारित उधारन समझा